कोरोना वायरिस के नए वेरिंट एमेक्रोन के मामले दुनिया के कई देशों में तेजी से बलट रहे हैं। आंधर प्रदेश और चंडिकर में इन दोनों जगों पर वायरिस के इस नए सरूप का पहला मामला सामने आया है। दक्षन अफरीका से आया था और क्रोना वायरिस से संक्रमित था। राज के स्वासबंतरी डॉक्टर के सुधाकर ने स्ट्रेट किया है। करनाटक में इमक्रोन सरूप से संक्रमित के तीसरे मामले का पता चला है। दक्षन अफरीका से लोटा 34 वर्षी वेक्ती संक्रमित पाया गया है। उससे प्रतक कर सरकारी अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। उसके प्रत्मिक संपर्ख में पांच लोगों के और द्वितिय संपर्ख में पंदरा लोगों के आने की जानकारी मिली है जिनके नमूने जाच के लिए भेजे गए हैं। महराश्ट के नागपुर और केरल के कोची में आया नया मामला। उधर महराश्ट में एक दक्षन अफरीका देश से नागपुर लोटे 40 वर्षी वक्ती में वाइरस के अमिक्रॉन सरूप के पुष्टी हुई है। इसके साथ ही राज में अब तक इन सरूप के 18 मामले सामने आ चुके हैं। इस बीच केरल के कोची में एमिक्रॉन का पहला मामला सामने आया है। शक्स 6 दिसम्बर को ब्रिटेन से कोची लोटा था और 8 दिसम्बर को क्रोना पॉजिटिव पाया गया था। इसकी जानकारी के इलकिस्वास मंत्री वीना चॉज ने दी है। देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।